हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन एक बार फिर, एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना। हेलो साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR Study में। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई एकदम बढ़िया चल रही है। आज आपका संपूर्ण बैच का 27 नंबर क्लास है। क्लास भले छोटी होगी लेकिन छोटी में मोटी होगी एक प्रकार से, मतलब कम में ज़्यादा मिलेगा, टाइम थोड़ा कंटेंट ज़्यादा मिलेगा। क्या पढ़ेंगे इसमें? आज पढ़ेंगे घातांक और करणी, जिसे सर्ड्स एंड इंडिसेस बोला जाता है इंग्लिश में, ठीक है। तो बिल्कुल शुरुआत करेंगे स्टार्टिंग से। सबसे पहले डेफिनेशन यहाँ पे देख लो कि घातांक होता क्या है। देखो सिंपल में अगर बात करें भैया, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इधर साइड में अगर आप देखना चाहो तो, जैसे अगर मैंने कहीं ऐसे लिखा ना, इसका मतलब यह है कि तीन की घात पाँच, इसमें तीन क्या है, आधार है, बेस है, और पाँच क्या है, घात है, घातांक है। लेकिन ये बनता कैसे है? जब हम किसी एक ही संख्या को एक से अधिक बार गुणा करें, जैसे यहाँ देखो, ठीक है, तो उस संख्या को हम जितनी बार गुणा करते हैं, ठीक है, वही क्या होती है, उसकी घात होती है। जैसे यहाँ मैंने थ्री ले लिया, थ्री को मैंने फोर टाइम मल्टीपल किया, देखो फोर बार किया तो तीन का घात चार हो गया। बात समझ में आई ना? ये क्या होता है? ये होता भैया घातांक, यानी बनता कैसे है इसका ये सिस्टम है। इसमें आपको दिख ही रहा है। आगे देखिए यहाँ पे थोड़ा सा स्पष्टीकरण, यदि Q कोई धन पूर्णांक हो तथा P गुणे P गुणे P ये Q बार आए तो P का घात Q के रूप में इसे लिखा जा सकता है, जहां P को आधार, आधार यानी बेस, इसे इंग्लिश में क्या बोलेंगे, बेस बोलते हैं, ठीक है भैया, क्या बोलते हैं, बेस। और इसको Q को क्या मानते हैं, घातांक। घातांक को इंडिसेस बोलते हैं या इंडेक्स भी बोलते हैं, ठीक है, इंडिसेस, इंडिसेस या इंडेक्स। मेरी बात समझ पा रहे हो आप लोग? किसी को कोई डाउट तकलीफ नहीं ना? तो थोड़ा सा और भी कुछ एग्जांपल्स के माध्यम से आप समझ लो। जैसे अगर यहाँ पर यक्स का घात पाँच लिखा है ना, तो यहाँ पर बेस यानी आधार क्या है, यक्स है, और घातांक क्या है, पाँच है। समझ गए ना? तो कहीं भी अगर आपको आधार और घातांक निकालना हो तो अब उम्मीद है कि आप ये चीज़ तो आप स्पष्ट एकदम क्लियरली समझ गए हो। तो चलो फिर आगे बढ़ते हैं एकदम बेहतरीन तरीके से। जैसे अगर मैं यहाँ पे पूछूं कि नाइन, यहाँ पर थ्री, तो ये बताओ इसमें आधार क्या है और घात क्या है, सभी बता लोगे? फट से कमेंट करो। दूसरा, अगर मैंने कहा कि नाइन इसका वन अपान एक्स, इसमें घातांक क्या है, बोलो। मैंने वन अपान एक्स लिखा था। सी, अगर मैंने लिखा एट यक्स वाई इनका पावर माइनस फाइव, इसमें घातांक क्या है सभी बता लोगे ना पक्का? एकदम मजेदार है, आगे बढ़े। चलिए अब बात करते हैं साथियों घातांक में जो आपने पढ़ा, इसमें नियम, कौन सा नियम? घातांक के नियम। घातांक के नियम अति महत्वपूर्ण हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है घातांक के नियम। चलिए मैं आपको घातांक के नियम फिर सिखाई देता हूं लगे हाथ। चलो आगे बढ़ें, चलो भैया घातांक के नियम में आगे बढ़ें। आज हम बैकग्राउंड व्हाइट ही रखेंगे पूरे क्लास में। हेडिंग डालो घातांक के नियम, लिखो घातांक के नियम। घातांक के कुछ नियम हैं, उन्हीं पर सब चलता है। जैसे बहुत ही सिंपल से नियम, पहला नियम अगर हम बात करें, फर्स्ट ए नंबर लिख लो, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं। गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं। चार्ज है ना ये, लिख लो फटफट फटफट, जुड़ जाती हैं। फटफट का मतलब फटाफट। जैसे इसका जो फार्मूला होता है वो ये होता है मेरे भैया बबुआ देख लो, आ, सिंपल में यही पढ़ते आए हैं, ए का पावर यम इंटू ए का पावर एन। यहाँ पर ध्यान रहे कि बेस इक्वल होना चाहिए, यानी नीचे का जो ए है वो एक समान होना चाहिए, अलग अलग नहीं होना चाहिए। तो ये बन जाता है ए का पावर यम प्लस एन। ये आपका घातांक का पहला नियम कहता है, ठीक है। इसके एग्जाम्पल, जैसे अगर मैंने लिखा पाँच का घात तीन और पाँच का घात दो, तो घातांक के इस नियम के अनुसार ये हो जाएगा पाँच का घात तीन धन दो इक्वल पाँच घात पाँच। सबको समझ में आया? कोई तकलीफ नहीं किसी को? आगे बढ़ सकते हैं अब हम, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल अगर इसी में हम आपको दिखाना चाहें तो देख लो, काहे को दिक्कत काहे को भैया। देखो अगर यक्स का घात दो और गुणा यक्स का घात तीन और गुणा यहाँ पर यक्स, तो क्या होगा जानते हो? यक्स की घात दो और तीन और ये एक, फाइनल में सब जुड़ेंगे, दो धन तीन धन एक इक्वल यक्स घात छः। सभी को समझ में आया? किसी को कोई डाउट और तकलीफ नहीं होना चाहिए। उम्मीद है कि आपको समझ में आया। फट से एक बार यस बोलिए और क्लास को पूरा एंड तक देखना अगर सीखना है बाबू, ठीक है। मैथ सीखना है तो पूरा एंड तक देखना, छोड़ के ना जाना बीच में, बिल्कुल छोड़ के ना जाना। नीचे थोड़ा पतला लिखा हूँ, जगह कम थी इसलिए हो सकता है थोड़ा कम सही दिख रहा हो। हाँ चलो इसको मोटा कर देता हूँ। ये लो, ए, लो, चल भैया दिखा, बस यही तो फायदा है। हो गया, इसको लिख लो। आगे बढ़े नेक्स्ट। अब क्या देखना है, इसमें और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, जैसे आप लिख लो चाहे तो कुछ कर लेना, घर वर से, घर द्वार से कर लेना, लिख लो।
आ, लिखो भाई, लिखो लिखो, फटाक दे लिखो यार। जैसे इकतीस का power minus one upon three into इकतीस का पावर पाँच, कर लोगे इसको? बोलो, कोई डाउट होगी तो बता देना मुझे। ट्वेंटी नाइन का power eleven point three into twenty nine का पावर टू पॉइंट सेवन, सभी कर लोगे ना? किसी को कोई तकलीफ नहीं होगी ना इसमें? क्यों भैया? एट का पावर सेवन इंटू टू का पावर एट और डिवाइड बाई आठ का पावर छः। नीचे वाला कर लोगे कि नहीं? थोड़ा सा अलग हो जाएगा ये, मैं अभी इसको बताऊंगा, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना आपको, ठीक है। इनको लिखो जल्दी, हो गई ये। इस तरह से और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। 98 पावर 4.5 इंटू ये भी 98 पावर 1.5। देखो बहुत आसान है भैया ये, इस तरह वाला बहुत आसान होता है, पता है। ये 98 इसकी पावर 4.5 प्लस 1.5, भाई सिंपल सा बात है। चार एक पाँच और एक हो जाएगा छः, यानी 98 का पावर कितना हो जाएगा छः, बस हो गया आंसर यही, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना किसी को। तो ये हो गया साथियों, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं, घातांक का आपका पहला नियम। सेकंड रूल पे आगे बढ़ते हैं, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जिनको लेना है। घातांक क्या है ये आप समझ गए हो, ये क्या है, ये घात है, ये क्या है, ये आधार है, जिसे बेस बोलते हैं, इसे क्या बोलते हैं, हम्म वे लिखा था ना इंडिसेस या इंडेक्स, ओके। चलिए आगे बढ़े, क्लास को एंड तक देखना, मैं बार बार बोल रहा हूँ, ये सारे एग्जाम्पल्स हैं। दूसरा होता है गुणा करने, भाग करने पर घातें घट जाती हैं। अब एग्जाम्पल इसमें भी देख लो, भाग करने पर घातें घट जाती हैं, अगला रूल, नियम नंबर दूसरा, घातांक का नियम नंबर दूसरा क्या कह रहा है, भाग करने पर घातें घट जाती हैं। लिख लेना चाहे इसको, काहे को लिखूं फालतू, लिख लेना, ठीक है। भाग करने पर घातें घट जाती हैं, मतलब सबट्रैक्ट हो जाती हैं। जैसे आ, इसका जो सूत्र है वो ये है, equal m minus n. Okay, इसका एग्जाम्पल देख लो बाबू, जैसे पाँच का घात सात डिवाइड बाई पाँच के घात तीन। फाइनल में क्या होता है, जब भाग करते हैं तो घातें घट जाती हैं, सात और ये माइनस तीन। सही लिख रहा हूँ ना? आप मुझे कमेंट करके ये बताना कि बैकग्राउंड कैसा रखना चाहिए, ब्लैक में सही रहता है या व्हाइट में, ठीक है, कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है साथियों। तो इस तरह से और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स आप कर सकते हो, जैसे यक्स का पावर नौ डिवाइड बाई यक्स, इसको कर लेना, इसको कर लेना एक बटा तीन यक्स का स्क्वायर, हम्म, ये अलग क्वेश्चन है, डिवाइड बाई वन अपान थ्री, इसका पावर यक्स का तीन। तो बस ये वीडियो मैं बहुत ज़्यादा लंबा नहीं जाने दूंगा क्योंकि आप लोग बहुत ज़्यादा लंबा देखते नहीं हो। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर आप डेली फ्री क्लास पढ़ना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लें बाबू, क्योंकि टेलीग्राम पे ना हम सारी फ्री क्लास का नोटिफिकेशन रोज़ भेजते हैं, जितना वीडियो आता है, जितनी क्लास आती है टेलीग्राम पे सब भेजते हैं। तो आप हमें टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन करें। पूरा क्लास देखने के लिए दिल से आपको बहुत सारा thank you, और क्लास को शेयर करें। कोई डाउट है आपका कमेंट करिए, हम आपके डाउट्स जरूर लेंगे और आगे बढ़ते रहें, पढ़ते रहें। Thank you.